जय किसान दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस छोटे से YouTube परिवार में। दोस्तों, आज की video में हम डिटेल में बात करने वाले हैं कि chelated mineral mixture kya hota hai और ये साधारण mineral mixture से अलग कैसे होता है। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपको ये नहीं पता है कि mineral mixture kya hota hai, इसके क्या फ़ायदे होते हैं, हमारे पशुओं को mineral mixture क्यों देना चाहिए, तो ऊपर आई बटन में मैंने वीडियोस दे रखी हैं, पहले आप वो वीडियोस देखिए, उसके बाद ये video पूरी देखिएगा। क्योंकि जब तक आपको mineral mixture के बारे में बेसिक नहीं पता होगा, आपको chelated mineral mixture के बारे में ये जो जानकारी है इस video में वो समझ में नहीं आने वाली, क्योंकि इस video में सिर्फ chelated mineral mixture के बारे में ही बात करने वाला हूँ। दोस्तों, जब भी अब हमारे पशुओं को mineral mixture देते हैं, साधारण mineral mixture देते हैं, तो हमारे पशुओं का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो उसे अच्छे से ऑब्जर्व नहीं कर पाता और उस mineral mixture का अधिकांश हिस्सा गोबर के थ्रू बाहर निकल जाता है, यानी कि वेस्ट हो जाता है। और हम सोचते हैं, हमें इन चीज़ों का पता नहीं होता, हम सोचते हैं हम हमारे पशुओं को प्रॉपर मात्रा में मिनरल्स दे रहे हैं, लेकिन वो ऑब्जर्व नहीं हो पाते, डाइजेस्टिव सिस्टम द्वारा बाहर निकल जाते हैं। तो ऐसे में क्या है कि पशुओं की हेल्थ का नुकसान भी होता है, उन्हें प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पाते और हमारे पैसों का नुकसान भी होता है। तो यहाँ रोल आता है chelated mineral mixture का। तो chelated mineral mixture होता क्या है कि जो मिनरल्स चिलेशन की प्रक्रिया से होकर गुजरते हैं उन्हें chelated mineral mixture कहते हैं। चिलेशन से पहले हम चिलेट वर्ड का मतलब समझेंगे। यहाँ चिलेट शब्द या किलेट, चिलेशन या किलेशन, हम इन्हें दोनों नामों से प्रोनाउंस कर सकते हैं। अब जो ये किलेट शब्द है, चिलेट शब्द है, ये ग्रीक भाषा के चिलोश शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ है केकड़े का पंजा। अब केकड़े का पंजा इस तरीके से होता है, आपको पता है, तो उसी से चिलेशन का जो मतलब है वो लिया गया है। अब समझते हैं कि चिलेशन की प्रक्रिया आखिर होती क्या है। दोस्तों, इस प्रक्रिया में क्या होता है कि जो हमारे ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं, जिन्हें कि साइंस की भाषा में क्या है, लिजेंड्स कहा जाता है, ये लिजेंड्स क्या है कि मिनरल्स के साथ बॉन्ड बॉन्डिंग बनाते हैं और एक नया मिनरल कंपाउंड बनाते हैं जो कि ज़्यादा बायो अवेलेबल होता है, यानी कि ज़्यादा डाइजेस्टेबल होता है, पशुओं के डाइजेस्टिव सिस्टम में आसानी से डाइजेस्ट होता है, आसानी से ऑब्जर्व किया जाता है। तो इसी प्रक्रिया को चिलेशन कहते हैं। और इस चिलेशन की प्रक्रिया से जो मिनरल्स कंपाउंड बनते हैं उन्हें चिलेटेड मिनरल्स कहा जाता है। अगर आसान भाषा में और आसान भाषा में समझना चाहें तो जो मिनरल है, हमारा जो साधारण मिनरल है, उसके आसपास क्या है, कि जो हमारे ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हैं वो चिपक जाते हैं, जिससे कि उस मिनरल की जो डाइजेस्टिव क्षमता है वो बढ़ जाती है और पशुओं के शरीर में आसानी से वो डाइजेस्ट होता है, उसकी कार्य क्षमता बढ़ जाती है। तो ये बात हुई कि chelated mineral mixture क्या होता है, कैसे बनता है। ठीक है, अब चिलेटेड का जो टॉपिक है ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है, अगर इसको हम पूरी डिटेल में समझना चाहें तो बहुत बड़ी video बन जाएगी। तो जितना हमारे लिए ज़रूरी है उतना मैंने आपको आसान भाषा में यहाँ समझाने की कोशिश की, उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया होगा। अब बात करते हैं कि chelated mineral mixture के फ़ायदे क्या हैं, ये साधारण mineral mixture से ज़्यादा फ़ायदेमंद क्यों होता है। तो दोस्तों सबसे पहला इसका फ़ायदा ये है कि ये मिनरल्स की डाइजेस्टिव क्षमता को बढ़ा देता है, यानी कि वो हमारे पशुओं के डाइजेस्टिव सिस्टम में जाकर अच्छे से डाइजेस्ट होते हैं, अच्छे से ऑब्जर्व हो जाते हैं और पशुओं को ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स मिल पाते हैं। दूसरा फ़ायदा ये है कि अब अच्छे से अगर डाइजेस्ट होते हैं तो वेस्ट कम होता है, गोबर के थ्रू बाहर कम निकलता है, तो ये दूसरा इसका फ़ायदा है। इसके अलावा chelated mineral mixture से जो मिनरल्स हमारे पशुओं को मिलने हैं वही साधारण mineral mixture से मिलते हैं, लेकिन साधारण mineral mixture से कम मिल पाते हैं और चिलेटेड से वो आसानी से ऑब्जर्व हो जाते हैं, तो ज़्यादा मिनरल्स पशुओं को मिल पाते हैं। अब बात करें कि हमें यूज़ कौन सा करना चाहिए, क्योंकि दोनों की जो प्राइस है उसमें काफ़ी अंतर मिलता है। जो साधारण mineral mixture है उसकी अपेक्षा में डेढ़ से दो गुना महंगा होता है chelated mineral mixture. तो दोस्तों अगर सीधी सी बात है कि अगर आपका बजट है तो आप chelated mineral mixture यूज़ करें अपने पशुओं के लिए, क्योंकि उससे आपके पशुओं को अधिक मात्रा में मिनरल्स मिलेंगे। और चिलेटेड मिनरल्स के साथ साथ क्या है कि कंपनियां उनके उसके साथ विटामिन्स भी ऐड करती हैं, तो आपके पशुओं को विटामिन्स भी जो ज़रूरी विटामिन्स हैं वो मिलेंगे। अगर आपका बजट नहीं है तो आप सिंपल मिनरल विटामिन भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन क्या है कि थोड़ा कम मिनरल्स उसके द्वारा आपके पशुओं को मिलेगा। उसके अलावा कोई उसका भी कोई नुकसान नहीं है, वो भी आपके पशुओं के लिए सेफ़ है, आप यूज़ कर सकते हैं। और chelated mineral mixture अगर आप ऑनलाइन ख़रीदना चाहते हैं तो नीचे मैंने अमेज़ोन का लिंक दे रखा है, वहाँ से आप ख़रीद सकते हैं, या फिर आप ऑफलाइन किसी भी मेडिकल शॉप से दोनों mineral mixture, साधारण और जो चिलेटेड है दोनों आपको आसानी से मिल जाएगा, वहाँ से आप ख़रीद सकते हैं। तो ये थी जानकारी chelated mineral mixture के बारे में। उम्मीद करता हूँ video अच्छी लगी होगी। video अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई video में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जहाँ भी रहें स्वस्थ रहें मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।